प्रिय दर्शकों नमस्कार, आइए सुनते हैं आज के मुख्य समाचार। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र स्टील प्लांट के हॉट स्ट्रिप मिल दो ने स्वतंत्रता दिवस पर नई ऊंचाइयों को छुआ। राउरकेला इस्पात संयंत्र में स्वतंत्रता दिवस पर SAIL स्वर्ण जयंती स्मारक का उद्घाटन और आज़ादी का अमृत महोत्सव की कड़ी में आज के व्यक्तित्व हैं चाखी खुटिया, सिपाहियों का पंडा। अब समाचार विस्तार से। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के हॉट स्ट्रिप मिल दो के कर्मचारियों ने नए उत्पादन रिकॉर्ड बनाकर छिहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस पालन किया। मिल ने 15 अगस्त 2022 को सात हज़ार तिहत्तर टन स्लैब रोल किया और छह हज़ार आठ सौ छियानवे टन वजन वाले 320 कॉयल का उत्पादन किया, जो कि स्थापना के बाद से इसका सर्वश्रेष्ठ निष्पादन है। 6,818 टन स्लैब से स्लैब और 6,689 टन कॉयल का पिछला सर्वश्रेष्ठ एक दिवसीय रोलिंग 19 जून 2022 को हासिल किया गया था। इसके अलावा हॉट स्ट्रिप मिल दो ने 15 अगस्त 2022 को बी शिफ्ट में 2,735 टन स्लैब रोल किया और उक्त शिफ्ट में 2,670 टन एचआर कॉयल बनाकर एक शिफ्ट में एचआर कॉयल के उत्पादन का रिकॉर्ड भी बनाया। और इसके साथ साथ 2600 टन स्लैब और 2524 टन एचआर कॉयल को किसी एक शिफ्ट में रोल करने का पिछला सर्वश्रेष्ठ रिकॉर्ड 8 अगस्त 2022 को हासिल किया गया था। एचएसएम दो कर्मी समूह और सभी संबद्ध इकाइयों को बधाई देते हुए RSP के निदेशक प्रभारी श्री अतनु भौमिक ने कहा कि यह अमृतकाल में मिल की शानदार शुरुआत की हो सकती है। कार्यपालक निदेशक वर्ग श्री एस आर सूर्यवंशी ने 16 अगस्त को हॉट स्ट्रिप मिल दो का दौरा किया और कर्मी समूह को उल्लेखनीय निष्पादन के लिए बधाई दी और मिठाई बांटी। इस अवसर पर बोलते हुए श्री सूर्यवंशी ने कहा, शानदार प्रदर्शन कर्मी समूह की भावना, दृढ़ संकल्प और व्यावसायिकता को दर्शाता है। यह इंगित करता है कि यदि आप अभिलाषा रखते हैं और योजना को क्रियान्वित करते हैं तो लक्ष्य निश्चित रूप से प्राप्य है। हॉट स्ट्रिप मिल दो और संबंधित विभाग के कर्मी समूह ने शीर्ष प्रबंधन को संयंत्र को अधिक से अधिक ऊंचाइयों तक ले जाने के लिए अपनी प्रतिबद्धता का आश्वासन दिया। उल्लेखनीय है कि तीन मिलियन टन प्रतिवर्ष एमटीपीए क्षमता वाली हॉट स्ट्रिप मिल दो भारत में कुछ समानांतरों के साथ एक अत्याधुनिक मिल है और यह विश्व स्तरीय हॉट रोल एचआर कॉयल का उत्पादन करेगी। मिल को 31 मार्च 2022 को चालू किया गया था।
उच्च स्तर के स्वचालन के साथ यह mill carbon structural steel, high strength low alloy HSLA steel, high carbon steel, LPG cylinder steel, low alloy steel, API aqueous hundred तक पाइप स्टील और ऑटो ग्रेड स्टील के कॉयल का उत्पादन करेगी। नवीनतम और परिष्कृत तकनीक से लैस मिल गुणवत्ता, फिनिश, आयाम और अन्य मापदंडों के मामले में ग्राहकों की सख्त आवश्यकताओं को पूरा करेगी। राउरकेला इस्पात संयंत्र RSP के निदेशक प्रभारी श्री अतनु भौमिक द्वारा देश के छिहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के शुभ अवसर पर सेक्टर 14 के पास SAIL स्वर्ण जयंती स्मारक का उद्घाटन किया गया। इस अवसर पर कार्यपालक निदेशक परियोजना श्री एस आर सूर्यवंशी, कार्यपालक निदेशक कार्मिक एवं प्रशासन श्री पी के शतपथी, कार्यपालक निदेशक सामग्री प्रबंधन श्री सोमनाथ त्रिपाठी, कार्यपालक निदेशक M N H S doctor B K Hota, मुख्य महाप्रबंधक टी ए एवं C S R Shri A K Nayak और प्लांट के अन्य वरिष्ठ अधिकारी भी उपस्थित थे। स्मारक SAIL स्वर्ण जयंती लोगो कंपनी के गठन के 50 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य को प्रदर्शित करता है। दो हाथों से पकड़े हुए पंचकोण के आकार का स्मारक पिछले कई दशकों से कंपनी को RSP के कर्मचारियों द्वारा प्रदान की गई मजबूत नींव को दर्शाता है। स्मारक ने स्टील टाउनशिप के रिंग रोड की खूबसूरती के हार में एक और सुंदरता जोड़ दी है। स्मारक को RSP के टाउन इंजीनियरिंग विभाग द्वारा महाप्रबंधक प्रभारी नगर इंजीनियरिंग श्री बी के जोजो के मार्गदर्शन में डिजाइन और स्थापित किया गया है। आज़ादी का अमृत महोत्सव समारोह के तहत SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र ओडिशा के स्वतंत्रता सेनानियों पर समाचारों की एक कड़ी प्रस्तुत कर रहा है। आज के व्यक्तित्व हैं चाखी खुटिया, सिपाहियों का पंडा। चाकी खुटिया के नाम से प्रसिद्ध चंदन हजूरी का जन्म वर्ष 1827 में रघुनाथ खुटिया और कमलावती चाकी खुटिया के पुजारी परिवार में हुआ था। चाकी खुटिया पुरी में पले बढ़े, जहां उनके पिता ने भगवान जगन्नाथ की सेवा की। चाकी खुटिया ने पुरी के पारंपरिक अखाड़े में कठिन शारीरिक अभ्यास किया और कुश्ती एवं स्वदेशी सैन्य करतब और कौशल भी सीखे, जिसने उन्हें दृढ़ और मजबूत बनाया। चाकी खुंटिया ने रानी लक्ष्मीबाई के साथ हाथ मिलाया, जिन्होंने ब्रिटिश राज के खिलाफ विद्रोह किया था। रानी लक्ष्मीबाई ने अपनी सेना बढ़ाई और उनकी सलाह पर युद्ध की रणनीति विकसित की। खुंटिया ने सिपाहियों नामक भारतीय सैनिकों में आक्रोश भड़काया और एक विद्रोह का आयोजन किया। तब उन्हें सिपाहियों का पंडा कहा जाता था। खुंटिया को अंग्रेजों ने कई बार गिरफ्तार किया और जेल में रखा। उन्होंने वर्ष 1870 में पुरी में अंतिम सांस ली। इसी के साथ आज के हिंदी समाचार यहीं समाप्त होते हैं। नमस्कार।